हलो एवरीवान वेल्कम तू फील फिट 24-7 विट टाइम मैंने महसूस किया है कि जॉइंड पेंड्स की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ती जा रही है ऐसा क्यों हो रहा है लाइफस्टाइल एटिंग हैबिट्स और हमारे खान पान की वजह से यह जो जॉइंड पेंड की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ रही है होता क्या है कुछ कंपाउंड में जो है प्यूरीन एक कंपाउंड होता है कुछ चीजें कुछ फूर्ड जिनका मैं नाम लेता हूं वो ह है आपका हाई फैट फूड्स हैं लिकर ऑब्यसली शुगरी फूड्स बेवरेजिस कुछ दवाईयां मेडिकेशन जो हम रेगुलर लेते रहे हैं और मीट जो है इनमें प्यूरीन कंटेंट बहुत जादा होता है कुछ देली खाने की चीजें हैं जो की जैसे स्पीनच है पालग है, मश्रूम है, इवन वीट ब्रैन्बी, लेंटेश इसमें भी थोड़ा प्यूरीन होता है जब बॉडी इस प्यूरीन को प्रॉसेस करती है तो जो बाई प्रोड़क निकलता है वो यूरीक एसिड निकलता है यह यूरीक एसिड जो है वो किड्नी फ्लश आउट क कर पाएगी उस case में क्या होगा जो uric acid है वो आपके joints के अंदर जो है वो swelling create कर देगा जिससे pain जो है वो बढ़ जाता है अब इसमें हमें करना क्या है इस uric acid से बचने के लिए एक तो जितने भी मैंने नाम लिए प्यूरीन रिच फूड्स हैं उन्हें खाना कम करना और ये मैं आपको बता दूँ चितने भी लोग हमसे जुड़े हुआ हैं और न्यूट्रिफायर और गर्डफायर दोनों प्रॉपरली ले रहे हैं विट टाइम उनके जॉइंट्स पेंस में बहुत रिलीफ मिला है और यूट्रिफायर भी उनका टाइमली कम हो गया है वो कैसे न्यूट्रिफायर जो है नट्स और सीट का कॉम्बिनेशन है अगर मैं साइंटिफिक भाषा में कहूं तो ओमेगा 3 और ओमेगा 6 और ओमेगा 9 इन तीनों का बेस आपनेट्ट्स जैसे की मार्श मेलो पाउडर है सिलिप्री ऐल्म है करक्यॉमिन है एलो वेरा है वो आमके जो डाइबस्ति ट्रैक है या यह यूरिनरी ट्रैक है उसे सूथ करता है और आपके जो inflammation है body के अंदर उसे reduce करता है जिससे की uric acid की formation कम हो जाती है और जो बन रहा होता है उसे easily process किया जा सकता है मैं request करता हूँ कि neutrify और gird fire आप दोनों use करें उससे uric acid जो है वो body में control होगा आप blood test करवा कर देख सकते हैं और gradually आपके joint pains कम हो जाएंगे हमारे बहुत सारे users हैं उनके joint pains पे उन्हें बहुत relief मिला है thank you so much and thank you so much for giving so much love to deutrify and gird fire as well take care of yourself thank you